नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल कुमार, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम माइक्रोटेक इन्वर्टर की गुप्त सेटिंग के बारे में बात करने वाले हैं। उसका फुल डिटेल जानेंगे कि किस मोड में क्या फंक्शन करता है वो इन्वर्टर, और सारे माइक्रोटेक इन्वर्टर के पीछे में ये सेटिंग मौजूद होता है। आप अपने पास अगर माइक्रोटेक का इन्वर्टर यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ये सेटिंग देख सकते हैं। आपको ये सेटिंग अवेलेबल है और आप उस फंक्शन का यूज़ भी कर सकते हैं। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको ऐसी जानकारी, आपको ऐसे वीडियो हमेशा मिलते रहें। दोस्तों, मैंने यहाँ पे लिया है माइक्रोटेक का इन्वर्टर एक, जो कि एक साइन वेव इन्वर्टर है और हाइब्रिड इन्वर्टर है। हाइब्रिड इसलिए है कि ये यहाँ पे सोलर पैनल कनेक्शन के लिए भी आपको ये पॉइंट नोट्स मिले हैं। सोलर पैनल कनेक्ट करना हो तो यहाँ पे कनेक्ट किया जा सकता है। ये हाइब्रिड इन्वर्टर है, इसलिए ये हाइब्रिड इन्वर्टर मुझे लेना पड़ा क्योंकि इसमें ये चारों स्विच आपको मिल जाएंगे। अदर इन्वर्टर होता तो ये तीन स्विच मिलता या दो स्विच, ये दोनों स्विच मिलता। ये दोनों स्विच ज़्यादातर इन्वर्टर में आपको देखने को मिलेंगे। ये तीसरा स्विच किसी किसी में मिलता है और ये चौथा स्विच जो होता है आपको हाइब्रिड इन्वर्टर में ही मिलता है। तो हम एक एक करके सारे स्विचेस के बारे में जानते हैं कि किस स्विच का क्या फंक्शन है। तो सबसे पहले इस स्विच से शुरू करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है बाईपास, ऊपर में लिखा हुआ है बाईपास, नीचे में लिखा हुआ है यूपीएस। तो अगर हम इस स्विच को बाईपास मोड में कर दें, ऊपर की तरफ कर दें, तो ये होगा क्या कि आपका इन्वर्टर जो होगा डिसकनेक्ट हो जाएगा। जो पावर इन करेगा मेन लाइन से, वही पावर आपको इस आउटपुट से निकल जाएगा। जो यहाँ से इन होगा एसी इनपुट से, वही आपका ये आउटपुट से होगा। ये बाईपास स्विच होता है। अगर इसको यूपीएस में आप कर लेंगे तो ये इन्वर्टर के थ्रू होके सारा सप्लाई जाएगा। इन्वर्टर आपका चार्जिंग भी होते रहेगा ये, और आपका जो है आउटपुट भी होते रहेगा। ये उस कंडीशन में यूज़ होता है जब आपका इन्वर्टर ख़राब हो जाए, तो उस टाइम में ये आप बाईपास कर लीजिएगा तो आपका जो है जो मेन लाइन से इन होगा वहीं आउटपुट में आ जाएगा और आप जो है जो चला रहे होंगे वो चलता रहेगा, आपको कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगी। दूसरा स्विच है आपका चार्जिंग करंट, हाई और स्टैंडर्ड। आप किस करंट से चार्ज करना चाहते हैं? आप स्टैंडर्ड करंट में चार्ज करना चाहते हैं या हाई करंट में चार्ज करना चाहते हैं, ये दोनों यहाँ पे पूछ रहा है। अगर आप इसे नीचे कर देंगे तो स्टैंडर्ड करंट में चार्ज होगा, अगर इसे आप ऊपर कर देते हैं तो हाई करंट से चार्ज होने लगेगा। तीसरा चीज़ है आपका वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज रेंज, ये आप नेरो में रखेंगे कि स्टैंडर्ड में रखेंगे। नेरो का मतलब, नेरो का मतलब आपका ये हो जाएगा कि आपका वोल्टेज जो होगा 180 से 230 के बीच में मेन लाइन इनपुट होगा, तो आपका ये इन्वर्टर चार्जिंग भी करेगा और फंक्शन भी करेगा। और जैसे ही 180 से नीचे हो जाएगा और 230 से ऊपर हो जाएगा तो ये आपका इन्वर्टर वर्क करने लगेगा, चार्जिंग नहीं करेगा। जो भी इनपुट आएगा वो इसे एक्सेप्ट नहीं करेगा, ये डायरेक्ट इन्वर्टर से ही आपका सारा काम होने लगेगा। ये आप नेरो में अगर सेट करते हैं तो। अगर आप उसे स्टैंडर्ड में कर दीजिएगा तो स्टैंडर्ड में कीजिएगा तो आपका जो होगा 110 वोल्ट से लेकर 290 वोल्ट के बीच में कितना भी वोल्टेज आएगा तो ये जो होगा आपका इन्वर्टर चार्जिंग भी करेगा और आउटपुट भी देगा। चौथा स्विच है आपका चार्जिंग वोल्टेज। ये चार्जिंग वोल्टेज आप जो है बैटरी पे जो वोल्टेज हम मेज़र करते हैं, बैटरी का वोल्टेज कहाँ तक ये चार्ज करेगा, ये आपको सेट करने वाला ये सेटिंग है। इस सेटिंग में आप जो है हाई हाई पे रख दीजिएगा तो बैटरी का वोल्टेज जो होगा साढ़े चौदह वोल्ट तक जाएगा चार्जिंग होने तक होने के कंडीशन में, और इसको स्टैंडर्ड में रखिएगा तो चौदह या चौदह पॉइंट टू तक जाएगा, जो कि ये सेटिंग ये इस सेटिंग में यही फंक्शन होता है। तो इस तरह मैंने चारों सेटिंग बता दी है। आप अगर अपने घर में आपका इन्वर्टर लगा है, अगर आप किसी सेटिंग के बारे में जानना चाहते हैं या देखना चाहते हैं कि कैसे है आपका सेटिंग, तो आप इस आधार पे देख सकते हैं कि किस सेटिंग में है आपका इन्वर्टर। इसके वजह से कोई आपको तो परेशानी तो नहीं हो रही है, तो आप ऐसा कर सकते हैं। वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।